हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? कंटिन्यू आज हम फोर्थ क्लास कर रहे हैं। लास्ट क्लास थोड़ी शॉर्ट, क्या बहुत शॉर्ट रह गई थी। फोर्थ क्लास कर रहे हैं आज, एक क्वेश्चन करेंगे और सर इसके बाद हम कुछ चार्ट्स के ऊपर आज डिस्कस करेंगे प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो में, ठीक है ना। आपकी किताब का ही क्वेश्चन है, कोई एक्स्ट्रा कुछ चीज़ें नहीं है, ध्यान दीजिएगा बस। मैंने इलिस्ट्रेशन भी इनफैक्ट नहीं रेज किया, हो सकता है नई पुरानी बुक में चेंज हो जाए जब आप वीडियो देखो, बट एम एन अरोड़ा का ही सारा सोल्यूशन है, उसी के अकॉर्डिंगली है। कहते हैं कि calculate profit in the following independent cases. Profit निकालना है। पहला case, case number one sir, कहता है फिक्स कॉस्ट सर दे रखा है, फिक्स कॉस्ट दे रखा है थ्री सेवेंटी सैंतीस हज़ार और कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन दे रखा है हमें एटी फोर थाउजेंड। तो आपको पता है कि कंट्रीब्यूशन का क्या फॉर्मूला होता है? Contribution is equal to fix cost plus में प्रॉफिट, प्लस में प्रॉफिट आपने किया हुआ है ये। सर यहाँ पे देखा जाए तो कंट्रीब्यूशन एटी फोर थाउजेंड है सर, फिक्स कॉस्ट सैंतीस हज़ार है प्लस प्रॉफिट, नहीं पता प्रॉफिट तो बैलेंसिंग फिगर आ जाएगा प्रॉफिट। सैंतीस माइनस कर देते हैं इसमें से एटी फोर थाउजेंड माइनस में सैंतीस हज़ार, सर फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन आ गया हमारा profit. Case number one done. कोई डाउट है? कोई डाउट नहीं ना? चलिए केस नंबर वन डन, ठीक है सर। आ जाइए अब केस नंबर टू पे। केस नंबर टू में कहता है कि यहाँ वेरिएबल कॉस्ट 80% ऑफ सेल्स है, margin of safety M O S thirty percent है और सेल्स दे रखा है आपको टोटल जो भी है हमारा। तो वीसी रेशियो दे रखा है, वीसी का रेशियो वेरिएबल कॉस्ट का 80%। तो मैं सिंपली बात करूं आपसे कंट्रीब्यूशन का रेशियो अभी तक तो पता चल गया होगा कैसे निकालेंगे, 100 में से माइनस करेंगे तो 20%, और कंट्रीब्यूशन का ratio is equal to PVR का रेशियो, ठीक है। एमओएस कहता है 30%, मार्जिन ऑफ सेफ्टी हमारा है 30%, क्लियर। एंड सेल्स दे दिया इन्होंने सर, सेल्स दे दिया कितने हमें, एक लाख रुपए।
एक लाख रुपए हमें क्या दे दिया इन्होंने, सेल्स दे दिया। तो हम यहाँ से प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो इजीली निकाल सकते हैं, या pvr कह लो, जो भी कह सकते हो कह सकते हो। तो हमारा फॉर्मूला क्या लगेगा सर प्रॉफिट निकालने के लिए? होता हमारा क्या है, एमओएस का फॉर्मूला एक है ना, मैं दिखा भी देता हूँ आपको। चलिए सर, लास्ट क्लास में हमने किया था, आपको बताया था एमओएस का फॉर्मूला, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, यहाँ ऐड ऑन करवाया था। ये देखिए प्रॉफिट क्या होता है sir, margin of safety into में pvr, और pvr क्या होता है, प्रॉफिट अपॉन में मार्जिन ऑफ सेफ्टी। लेकिन यहाँ मार्जिन ऑफ सेफ्टी जो होता है ना वो अमाउंट्स के टर्म में होता है, ध्यान रखिएगा। मार्जिन ऑफ सेफ्टी किस टर्म में होगा, अमाउंट के टर्म में। तो सर चलिए आ जाते हैं, चलिए चलिए चलिए। तो हमारा यहाँ पे margin of safety MOS amounts के टर्म्स में निकालना हो तो कहता है थर्टी परसेंट है, तो एक लाख का thirty percent sir that is आपका थर्टी थाउजेंड। अब आपको pvr पता चल गया है ट्वेंटी परसेंट, तो प्रॉफिट निकाल सकते हो। प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है हमारा एमओएस इंटू में pvr, that is क्या हो जाएगा थर्टी थाउजेंड इंटू में ट्वेंटी परसेंट, यानी सर छः हज़ार का हमारा केस नंबर टू सॉल्व। अगले केस पे चलते हैं, case number three. Sir case number three क्या कहता है, हमारे पास एफसी पड़ा हुआ है, फिक्स कॉस्ट है, एमओएस दे रखा है fifty percent and PV ratio दे रखा है, pvr दे रखा है फोर्टी परसेंट, ठीक है। तो सर यहाँ पे हमारा सेल्स निकाला जा सकता है पी, एफ सी और इससे ब्रेक इवन सेल्स तो निकल ही सकता है। और अभी बता देते हैं, देखिए ब्रेक इवन सेल्स क्या होगा sir, F C divided by pvr या ब्रेक इवन पॉइंट कह लो। एफ सी क्या है हमारे पास दो लाख, pvr क्या है सर पॉइंट फोर, तो सर ये कितने आ गए, पॉइंट फोर से डिवाइड करेंगे तो ये सर पाँच लाख आ गया।
पाँच लाख रुपए क्या आ गया हमारा? ब्रेक इवन सेल्स। और आपको सेल्स पता ही क्या होता है? Sales is equal to break even sales plus में एम ओ एस, ये दोनों मिला के होता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी। तो सर अगर आपका ये 50% है एम ओ एस तो ब्रेक इवन कितना होगा? ये भी रहा होगा 50% के बराबर, तो ये रहा है 50%, तभी तो हमारा सेल्स बन पाएगा। इट मीन्स सिंपल सी बात है, अगर 50% 5 लाख है तो हमारा जो सेल्स निकल के आएगा ना, समझिएगा आप, वो हो जाएगा 10 लाख, क्योंकि 50% 5 लाख, 100% का निकालेंगे तो हो जाएगा हमारा 10 लाख। ठीक है, प्रॉफिट ही पूछा है ना, माइनस हम कर देते हैं इसमें से वेरिएबल कॉस्ट, सिंपल तरीके से निकाल लेते हैं सर। अब वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है हमारा, वीसी का परसेंटेज अगर मैं बताऊं ना तो वीसी परसेंटेज होता है 100 माइनस में पीवीआर रेशो, यानी अगर ये 40 है तो 60, तो 6 लाख आ जाएगा हमारा ये। माइनस कर दो एफसी, एफसी क्वेश्चन में दे रखा था 2 लाख, नाउ दैट इज 6 और 2 8, तो कितने बचे सर? 2 लाख, दैट इज प्रॉफिट। ये था हमारा प्रॉफिट। पॉइंट नंबर हमारा 1 2 3 हो गया, 1 2 3। फोर्थ पे आ जाते हैं सर, दूसरे मार्कर से। फोर्थ में क्या कहता है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी अमाउंट्स के टर्म्स में है और वेरिएबल कॉस्ट आपका 35% है। Question number fourth, MOS जो दे रखा है वो अमाउंट्स के टर्म में दे रखा है 70,000, और वीसी जो दे रखा है वेरिएबल कॉस्ट दे रखा है आपको 35%। तो सर पीवीआर निकल जाएगा, माइनस करेंगे 100 से तो 65%, ठीक है। और अब तो प्रॉफिट सिंपल निकाल लोगे, एमओएस से मल्टीप्लाई करोगे तो प्रॉफिट आ जाएगा। यही वाला फॉर्मूला लगाना है, ये वाला नीचे गिवन है तो मैं डायरेक्टली फॉर्मूला नहीं लिख रहा, कर रहा हूँ 70,000 इंटू में 65%, तो सर 70,000 इंटू में 65%, ये आ गया सर 45500। फोर्थ का भी लीजिए आंसर आ गया। सारा कर लेते हैं फिर एनालिसिस कर लीजिएगा। फिफ्थ, एक्चुअल सेल्स यानी टोटल सेल्स 80,000 है, पीवी रेशियो 20% है, फिक्स कॉस्ट ये है, तो ये भी निकल जाएगा sir. Question number four, point number 4, sales दे दिया क्वेश्चन में, सेल्स कितने का दिया 80,000, पीवी रेशियो दे रखा है तो वीसी रेशियो आ जाएगा ना, वीसी 80% हो जाएगा तो चौंसठ हजार माइनस में एफसी कर दीजिए सर दस हजार, तो ये आ गया सर प्रॉफिट जो एग्जामिनर ने पूछा था छः हजार रुपये। तो चारों के चारों केसेस हमने कर, कोई डाउट है तो बताइए आप, फटाफट से बताइए, फटाफट नोट कर लीजिए। कोई डाउट नहीं सर? चलिए।